मटर का सीज़न है तो मैंने सोचा कुछ डिफरेंट और हेल्दी बनाती हूँ, जो कि खाने में भी मज़ा आ जाए और स्वाद भी काफ़ी लाजवाब आए, बनाना भी बिल्कुल आसान हो जाए, साथ साथ हेल्दी तो होगा ही। हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ आटे से मोमो। आप लोग मैदा से, यानी कि मैदा से ही बनाया जाता है ये, और ढेर सारी इसमें कच्ची सब्जियाँ डाली जाती है, लेकिन आज मैं थोड़ा सा डिफरेंट बनाने जा रही हूँ। तो इसके लिए मैंने लिया है मटर, जिसे मैंने एक कटोरी में लिया है। नीचे मैंने एक आलू डाल दिया है और नीचे थोड़ा सा पानी डाल करके और उसमें मटर रख करके इसमें मैंने एक विसल लगा दिया है। जब तक हमारे कुकर में विसल आ रहा है तब तक मैं इधर आटा गूँथ लेती हूँ। आटा वही रेगुलर आटा है जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं, तो बहुत ज़्यादा न कड़ा और ना बहुत ज़्यादा मुलायम, सेमी सॉफ्ट डो इसका एक लगा लेती हूँ। इसे ढक करके साइड कर लेती हूँ, देख लेती हूँ अपने मटर को। तो मटर हमारा देख लेते हैं उबल गया है। तो बहुत ज़्यादा विसल नहीं लगाना है आपको, वरना ये बहुत ज़्यादा गीला गीला सा हो जाएगा। और इसे एक जाली के बर्तन में उझल दिया है ताकि इसमें जो भी हल्का फुल्का थोड़ा बहुत पानी है वो निकल जाएगा। और एक आलू था उसे मैंने निकाल लिया है। इधर मैं प्याज छोटे छोटे टुकड़े में काट लेती हूँ और अदरक और लहसुन इसे डाल करके मैं खलबट्टे में कूट लेती हूँ। आप चाहें तो काट भी सकते हैं। एक हरी मिर्च ले ली है, इसे भी मैं तोड़ करके, तो हरी मिर्च आप तीखा जितना करना चाहते हैं उतना कर लीजिए। तो मैंने दो तीन हरी मिर्च ले ली है, थोड़ी सी इसमें धनिया पत्ती डाल ली है और इन सारी चीज़ों को कूट लिया है। अब ले लिया है अपने मटर को, और मटर थोड़ा ठंडा हो जा हो गया है, हल्का हल्का, पूरी तरह ठंडा आपको नहीं करना है। और अब एक पोटैटो मैशर से मैंने इसे इस तरह मैश कर दिया है और इसी में एक आलू जो उबाला था उसे भी मैं मैश कर देती हूँ। सारी चीज़ों को मैश कर दिया है। इधर मैंने एक कढ़ाई चढ़ाया है और कढ़ाई में डाल लेते हैं एक चम्मच तेल, इसमें वन फोर्थ चम्मच अजवाइन और दो चुटकी हींग। थोड़ा सा ये सारी चीज़ें हल्की सी कलर आ जाए तो थोड़ी सी कसूरी मेथी और प्याज जो बारीक काट रखा है उसे डाल लिया है। डाल करके इसे हल्का सा भून लेते हैं और जो अदरक लहसुन कूट करके रखा है उसे भी मैं इसमें डाल करके भून लेती हूँ।
तो बहुत ज़्यादा हमें इसे लाल नहीं करना है। और अब इसमें कुछ मसाले डाल लेते हैं, जिसमें थोड़ी सी हल्दी पाउडर यानी कि वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला डाल लिया है, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल ली है और थोड़ा सा इसमें वन फोर्थ धनिया पाउडर डाल लिया है। डाल लेते हैं अपने मटर वाले मिश्रण को और इसे भून लेती हूँ थोड़ा सा इसमें मसाले के साथ में, जिससे कि इसका स्वाद काफ़ी बढ़ जाएगा, क्योंकि हमने अभी तक इसमें नमक नहीं डाला था। तो डाल लेते हैं स्वादानुसार इसमें नमक। सारी चीज़ों को एक बार मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करके साइड कर लेते हैं। थोड़ा ठंडा हो जाने देते हैं। ठंडा जब तक हो रहा है तब तक चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो अपने आटे से लोइया लेकर के एक बड़ी सी रोटी में इसका बेल लेती हूँ। तो रोटी आपको बहुत बहुत बिल्कुल ज़्यादा पतला नहीं करना है और मोटा भी नहीं रखना है। वो मैं आपको अभी दिखा देती हूँ कि किस तरह की रोटियाँ हमें इसे बनाने के लिए चाहिए होगा। तो आप देख लीजिए, इतनी थिकनेस इसकी बस होनी चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा पतला करेंगे तो क्योंकि ये आटा है फट जाएगा, तो इतना हमें इसे थिक रखना है। और अब मैंने एक छोटा सा ग्लास लिया है, उसे सूखे आटे में डाल करके और इसे इस तरह गोल गोल एक शेप में काट लेती हूँ। तो मैं बनाने जा रही हूँ मिनी मोमो, छोटे छोटे मोमो मैं बनाऊँगी और देखने में काफ़ी सुंदर लगता है ये मोमो। आप चाहें तो इसे बड़ा बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसे छोटी-छोटी मोमो बनाई है, तो आप इसे मिनी मोमो बोल सकते हैं। और इसमें मैं अपने फीलिंग को भर लूँगी। तो फीलिंग बहुत ज़्यादा, क्योंकि छोटा-छोटा है ये, छोटी सी इसकी पूरियाँ हैं, तो थोड़ा सा ही हमें इसे भरना है। और अब इसे अच्छी तरह हमें इस तरह प्लेटें दे दे करके, जैसा कि मोमो बनाया जाता है, मोमो बहुत सारे डिज़ाइन में बनती है, तो मैंने तो बस ये सिंपल सी ही डिज़ाइन दी है इसमें मोमो वाली। तो इस तरह मैं दो डिज़ाइन में यहाँ पे मोमो आपको बना करके दिखा दूँगी। तो मैंने छोटी-छोटी मोमो यहाँ पे तैयार कर ली है। मैं इसे बनाने के लिए स्टीमर नहीं ले रही हूँ, यानी कि जैसे हम कढ़ाई में पानी लेते हैं, नीचे पानी डालते हैं, फिर उसके ऊपर जाली का बर्तन रखते हैं, वो चीज़ें मैं यहाँ पे नहीं करूँगी। इसीलिए मैंने यहाँ पे छोटी छोटी मोमो बनाई है। तो आप इस मोमो को उस तरह भी स्टीम कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसे उस तरह स्टीम नहीं किया है। मैंने इसे स्टीम करने के लिए मैं आपको आगे दिखाती हूँ कि मैंने क्या लिया है। हो सकता है आपके घर में वो ना हो तो आप सिंपल जिस तरह कढ़ाई में पानी डालते हैं, ऊपर कोई जाली का छाननी वगैरह बर्तन रख लीजिए और रख करके जिस तरह आप बनाते हैं उस तरह आप बना लीजिए। लेकिन क्योंकि मेरे पास ये है तो मुझे बहुत आसान लगा इसमें बनाना, तो अगर आपके पास है तो आप भी इसे आजमा सकते हैं। तो ये है एक बॉयलर, इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं और बहुत झटपट से इसमें बन जाता है। आप देख सकते हैं इसमें सात आठ तो बहुत ही आराम से बन जाता है। जिस इसमें सात हैं, दो सात इसमें बने हुए हैं, आप देख सकते हैं। एक सेंटर में है, छः साइडों में है और उसके ऊपर भी मैंने दो तीन रख दिए हैं और इसे ढक दिया है, स्टार्ट कर दिया है मैंने इसे। और फटाफट से इसमें से आप बहुत सारे मोमो बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। और आप बनाते समय ना थोड़ा सा इसके इसमें ना ऊपर वाले में थोड़ी ऑयलिंग कर दीजिएगा, क्योंकि मैंने आटे से बनाई है ना, तो इसलिए हल्की हल्की थोड़ी चिपक रही थी, क्योंकि मैं इसमें ना तेल लगाना भूल गई थी। जब मैंने देखा कि ये निकलने में थोड़ी इसको परेशानी हो रही है, तब मुझे लगा कि इसमें थोड़ी सी ऑयलिंग कर देते तो ये आटे वाली बहुत आसानी से निकल जाता। लेकिन कोई बात नहीं, गलतियों से ही इंसान सीखता है। तो आप अगर इसमें बनाएंगे तो आप थोड़ा सा इसमें इसके ऊपरी सतह पे ना इसमें थोड़ा सा आप वो कर लीजिए, तेल ऑयलिंग ऑयल से थोड़ा सा ब्रश से लगा लीजिए। अब इसे मैं सिंपल नहीं तड़का इसमें लगा लेती हूँ। एकदम देसी वाले स्टाइल में मैंने मोमो बनाया है। मैंने डाल लिया है एक चम्मच रिफाइंड और आधी चम्मच राई। राई थोड़ी सी तरक जाएगी तो मैं इसमें डाल लूँगी अपने थोड़ा दो चार कड़ी पत्ता मैंने डाला है और आधी चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है। और अब इसमें मैंने अपने मोमो को डाल लिया है।
बहुत ही स्वादिष्ट और एकदम डिफरेंट ये बन करके तैयार होता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप एक बार बनाएंगे तो आपको लगेगा कि बार-बार इसे बना करके खाएं। आपको कैसी लगी ये मटर वाली तड़के मार मोमो की रेसिपी? आपको अगर ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं फ्रेंड्स तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ही testy हुआ था, घर में सभी को काफ़ी पसंद आया और सबने ये कहा कि फिर से ये वाली आप बनाना। मैंने भी इसे पहली बार ही बनाया था, तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। देखने में तो खूबसूरत छोटे-छोटे लगते ही हैं। आप इसे मैदा से ही बना सकते हैं, मैंने तो बस आटा से बनाया है क्योंकि मैं कोशिश करती हूँ कि मैदा कम ही घर में यूज़ करूँ, क्योंकि आटा हेल्दी होता है और मैदा अनहेल्दी। तो मैं लेकर के इसे चलती हूँ सबको टेस्ट कराने के लिए। पूछती हूँ चलकर सबसे कि कैसा हुआ है, क्योंकि थोड़ा नया है, थोड़ा डिफरेंट है। ये रेसिपी मैंने पहले कभी ट्राई नहीं की थी, तो मैंने पहली बार इस रेसिपी को ट्राई किया और मैं इसे पूछती हूँ चल करके कि ये रेसिपी आप सबको कैसी लगी, अच्छी या फिर कैसी। Take care and bye bye.